दोस्तों आईपीएल 2023 में आज के दिन एक सुपर हिट मुकाबला खेला गया था और इस मैच के खत्म होने के बाद आईपीएल 2023 के पॉइंट टेबल में जबरदस्त बदलाव देखने को मिला। तो आज के इस वीडियो में हम आपको आईपीएल 2023 का नया पॉइंट टेबल बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि यहां पर से किस टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए कम से कम कितना मैच जीतना पड़ेगा, पर्पल कैप ऑरेंज कैप किसके पास है। और इस वीडियो में हम आपसे एक सवाल पूछेंगे और यदि आप उसका सही जवाब देते हैं तो अगली वीडियो में आपका नाम लिया जाएगा। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल का पॉइंट टेबल मैच खत्म होने के बाद सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आईपीएल 2023 का नया पॉइंट टेबल बता देते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि आईपीएल में आज का महामुकाबला मुंबई इंडियंस और गुजरात टाइटंस के बीच खेला गया था और इस मैच के खत्म होने के बाद आईपीएल 2023 के पॉइंट टेबल का समीकरण पूरी तरीके से बदल चुका है। तो पॉइंट टेबल में दसवें स्थान पर है डेविड वार्नर की कप्तानी वाली यानी कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम और दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने अभी तक टोटल सात मैच खेले, जहां पर दो मैच में दिल्ली कैपिटल्स की टीम को जीत मिली और पांच मैचों में डीसी की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल सात में से दो मैच जीत करके चार अंकों के साथ दिल्ली कैपिटल्स पॉइंट टेबल में दसवें पायदान पर है और डीसी का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव नौ छह एक है। और यहां पर से अगर दिल्ली कैपिटल्स को प्लेऑफ में जाना है तो इनको बचे हुए सात में से कम से कम छह मैच जीतना पड़ेगा। तो दिल्ली के आने वाले सभी मैच बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। इसके बाद पॉइंट टेबल में नौवें स्थान पर है एडन मार्करम की कप्तानी वाली यानी कि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम और एसआरएच की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल सात मैच खेले, जहां पर दो मैच में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को जीत मिली और पांच मैचों में एसआरएच की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल सात में से दो मैच जीत करके चार अंकों के साथ सनराइजर्स हैदराबाद पॉइंट टेबल में नौवें स्थान पर है और एसआरएच का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव सात दो पांच है। और यहां पर से अगर एसआरएच को प्लेऑफ में जाना है तो इनको बचे हुए सात में से कम से कम छह मैच जीतना पड़ेगा, तभी हैदराबाद प्लेऑफ में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में आठवें स्थान पर है दो बार की चैंपियन और नीतीश राणा की कप्तानी वाली यानी कि कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम और कोलकाता की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल सात मैच खेले, जहां पर दो मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स को जीत मिली और पांच मैचों में केकेआर की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से कोलकाता नाइट राइडर्स टोटल सात में से दो मैच जीत करके चार अंकों के साथ पॉइंट टेबल में आठवें पायदान पर है और कोलकाता नाइट राइडर्स का net run rate minus zero दशमलव एक आठ छह है। और यहां पर से अगर कोलकाता नाइट राइडर्स को प्लेऑफ में जाना है तो इनको बचे हुए सात में से कम से कम छह मैच जीतना पड़ेगा, यानी कि केकेआर के आने वाले मैच बहुत ही ज्यादा क्रूशियल होंगे। इसके बाद पॉइंट टेबल में सातवें स्थान पर है पांच बार की चैंपियन और आज के मैच की हारने वाली टीम यानी कि रोहित शर्मा की कप्तानी वाली मुंबई इंडियंस की टीम। और मुंबई इंडियंस की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल सात मैच खेले, जहां पर तीन मैच में मुंबई इंडियंस को जीत मिली और चार मैचों में मुंबई इंडियंस को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से एमआई की टीम टोटल सात में से तीन मैच जीत करके छह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सातवें स्थान पर है और मुंबई इंडियंस का net run rate minus zero दशमलव तीन जीरो जीरो है। और यहां पर से अगर मुंबई इंडियंस को प्लेऑफ में जाना है तो इनको बचे हुए सात में से कम से कम पांच मैच जीतना पड़ेगा। और आज खेले गए मैच में मुंबई इंडियंस की टीम को गुजरात टाइटंस के हाथों हार का सामना करना पड़ा। इसके बाद पॉइंट टेबल में छठवें स्थान पर है पंजाब किंग्स की टीम और पंजाब किंग्स की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल सात मैच खेले, जहां पर चार मैच में पीबीकेएस की टीम को जीत मिली और सिर्फ तीन मैचों में पंजाब किंग्स को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल सात में से चार मैच जीत करके आठ अंकों के साथ पंजाब किंग्स पॉइंट टेबल में छठवें पायदान पर है और पंजाब किंग्स का net run rate minus zero दशमलव एक छह दो है। और यहां पर से अगर पीबीकेएस को प्लेऑफ में जाना है तो इनको बचे हुए सात में से कम से कम चार मैच जीतना पड़ेगा। तो पंजाब किंग्स के पास प्लेऑफ में जाने के बहुत ही बढ़िया चांस है। इसके बाद पॉइंट टेबल में पांचवें स्थान पर है आईपीएल इतिहास की सबसे मोस्ट पॉपुलर टीम और फाफ डु प्लेसिस की कप्तानी वाली यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम। और आरसीबी की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल सात मैच खेले, जहां पर चार मैच में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम को जीत मिली और सिर्फ तीन मैचों में आरसीबी टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर टोटल सात में से चार मैच जीत करके आठ अंकों के साथ पॉइंट टेबल में पांचवें स्थान पर है और आरसीबी का net run rate minus zero दशमलव जीरो जीरो आठ है। और यहां पर से अगर आरसीबी को प्लेऑफ में जाना है तो इनको बचे हुए सात में से कम से कम चार मैच जीतना पड़ेगा। इसके बाद पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पर है केएल राहुल की कप्तानी वाली यानी कि लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम। और लखनऊ सुपर जायंट की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल सात मैच खेले, जहां पर चार मैचों में लखनऊ सुपर जायंट को जीत मिली और तीन मैचों में एलएसजी की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से लखनऊ सुपर जायंट टोटल सात में से चार मैच जीत करके आठ अंकों के साथ पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पर है और लखनऊ सुपर जायंट्स का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव पाँच चार सात है। और यहाँ पर से अगर लखनऊ की टीम को प्लेऑफ में जाना है तो इनको बचे हुए सात में से कम से कम चार मैच जीतना पड़ेगा। तो लखनऊ के पास करेंटली प्ले ऑफ में जाने के बहुत ही बेहतरीन चांस है। इसके बाद पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पर है आईपीएल इतिहास की पहली चैंपियन और संजू सैमसन की कप्तानी वाली यानी कि राजस्थान रॉयल्स की टीम। और राजस्थान रॉयल्स की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल सात मैच खेले, जहां पर चार मैच में आरआर की टीम को जीत मिली और सिर्फ तीन मैचों में राजस्थान रॉयल्स को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से राजस्थान टोटल सात में से चार मैच जीत करके आठ अंकों के साथ पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पर है और राजस्थान रॉयल्स का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव आठ चार चार है। और यहां पर से अगर राजस्थान रॉयल्स को प्लेऑफ में जाना है तो इनको बचे हुए सात में से कम से कम चार मैचों में जीत दर्ज करना पड़ेगा। इसके बाद पॉइंट टेबल में सेकेंड पोजीशन पर है आज के मैच की विनर और हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली यानी कि डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात टाइटंस की टीम। और गुजरात टाइटंस की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल सात मैच खेले, जहां पर पांच मैच में गुजरात टाइटंस को जीत मिली और सिर्फ दो मैचों में ही गुजरात टाइटंस को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से जीटी की टीम टोटल सात में से पांच मैच जीत करके दस अंकों के साथ पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान पर है और गुजरात टाइटंस का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव तीन जीरो जीरो है। और यहां पर से अगर गुजरात टाइटंस को प्ले ऑफ में जाना है तो इनको बचे हुए सात में से सिर्फ तीन मैच जीतना पड़ेगा। तो गुजरात के पास प्ले ऑफ में जाने के बहुत ही बेहतरीन चांस है और आज वाले मैच में गुजरात की टीम ने मुंबई इंडियंस को हरा दिया। इसके बाद पॉइंट टेबल टॉपर के बारे में बात करें तो यहां पर है चार बार की चैंपियन और महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स की टीम। और चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने इस आईपीएल में अभी तक टोटल सात मैच खेले, जहां पर पांच मैच में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को जीत मिली और सिर्फ दो मैचों में सीएसके को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से चेन्नई की टीम टोटल सात में से पांच मैच जीत करके दस अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे टॉप यानी कि शिखर पर है और चेन्नई सुपर किंग्स का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव छह छह दो है। और यहां पर से अगर चेन्नई सुपर किंग्स को प्लेऑफ में जाना है तो इनको बचे हुए सात में से कम से कम तीन मैच जीतना पड़ेगा। तो चेन्नई के पास फिलहाल प्लेऑफ में जाने के सबसे हाईली चांस है। तो ये था आईपीएल का नया पॉइंट टेबल। आपके हिसाब से कौन सी चार टीमें प्लेऑफ में जाएगी, चारों टीमों का नाम कमेंट में जरूर बताएं। तो अब बात करते हैं ऑरेंज कैप पर्पल कैप के बारे में, लेकिन उससे पहले कल के वीडियो के जो विनर थे उनका नाम आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे। और आज का सवाल ये है कि रोहित शर्मा अभी तक आईपीएल इतिहास में सबसे ज्यादा रन किस टीम के खिलाफ बना चुके हैं। तो अब बात करते हैं ऑरेंज कैप के बारे में। तो orange cap Faf du Plessis के पास है, जो कि सात मैचों में सर्वाधिक 405 रन बना चुके हैं। सेकेंड पे है डेवॉन कॉनवे, जो कि सात मैच में 314 रन बना चुके हैं। वही थर्ड पे है डेविड वार्नर, जो कि सात मैच में 306 रन बना चुके हैं। इसके बाद पर्पल कैप अर्शदीप सिंह के पास है, जो कि सात मैच में तेरह विकेट ले चुके हैं। सेकेंड पे है मोहम्मद सिराज, जो कि सात मैच में तेरह विकेट ले चुके हैं। और थर्ड पे है राशिद खान, जो कि छह मैचों में बारह विकेट चटका चुके हैं। इसके बाद बाउंड्री किंग है डेविड वार्नर, जो कि सात मैचों में सर्वाधिक चौवालीस चौका मार चुके हैं। और सिक्सर किंग है फाफ डु प्लेसिस, जो कि सात मैचों में पच्चीस छक्का मार चुके हैं। तो ये था आईपीएल का नया point table, purple cap orange cap से जुड़ी सभी जानकारी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।